हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम देखेंगे problem C of Codeforces round 831, ठीक है, BricksandBags. अब इसका प्रॉब्लम स्टेटमेंट बस इसका लॉजिक थोड़ा सा समझने में मतलब हो सकता है, बट इसका कोड बहुत ही छोटा है, बहुत ही छोटा, मतलब इसका कोड ए बी मतलब ऐसा, ये देखिए मतलब 10 लाइन का मेन कोड बस इतना सा है, ठीक है, मतलब इतना। तो अब आप कोड को आप पूरा मतलब वीडियो को बस समझ लीजिए थोड़ा सा क्या है, और उसका बाद कोड ये बहुत ही सिंपल कोड है, ठीक। तो इसमें क्या बोला गया कि आपको तीन ब्रिक्स आपको दिए गए हैं, ठीक है, तीन आपको मतलब सॉरी तीन बैग्स दिए गए हैं आपको, B one bag, B two bag, B three bags. और हमें क्या दिया गया, एन ब्रिक्स दिया गया। हर एक ब्रिक्स का जो है वेट है वो ए आई है, मान लेते हैं हाँ ब्रिक्स का वेट ए आई है। तो अब इसमें कुछ ब्रिक्स रखे जाएंगे, ठीक है, इसमें बहुत सारे ब्रिक्स रखे जाएंगे, इसमें भी कुछ रखे जाएंगे, इसमें भी कुछ रखे जाएंगे ब्रिक्स, ठीक है। तो अब हम उसके बाद क्या करेंगे कि मान ले मुझे लेना है, ठीक है, इन तीनों ब्रिक्स से एक, तीनों बैग से एक एक ब्रिक्स लेना है, ठीक है, एक यहाँ से, एक यहाँ से, एक यहाँ से, और इसका वेट मान लेते हैं डब्ल्यू वन है, बी टू से डब्ल्यू टू है, इसका बी थ्री है। फिर हम क्या करेंगे, इन दोनों का डिफरेंस लेंगे, W two minus W three, absolute difference लेंगे, ठीक है, और इसका लेंगे डब्ल्यू माइनस डब्ल्यू टू। अब इन दोनों जो भी इसका सम आएगा ना, हम हमेशा यही करेंगे कि जितना मिनिमम पॉसिबल हो सके, ये मिनिमम पॉसिबल हम वही W one, W two, W three लेंगे जिसका ये मिनिमम पॉसिबल हो जाए, ठीक है। तो अरेंजमेंट हम करेंगे, ठीक है, समझ लीजिए अरेंजमेंट हो चुका है। फिर उसके बाद जो मिनिमम लेना है, मिनिमम पॉसिबल, उसको हम बना देंगे मिनिमम पॉसिबल, ठीक है, वो ले लेंगे। अब प्रॉब्लम में बस यही बोला है कि जो मिनिमम पॉसिबल है ना, इसको हम आपको ऐसा अरेंजमेंट करना है कि हम मिनिमम पॉसिबल तो करें, जितना हो उतना ले मिनिमम, बट वो ऐसा अरेंजमेंट हो कि हमारा मिनिमम पॉसिबल थोड़ा मैक्सिमम हो, मतलब जितना मैक्सिमम हम कर सकें उसको, ठीक है, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा हम अपने मिनिमम पॉसिबल को हम कर सकें, ठीक है। बस यही प्रॉब्लम स्टेटमेंट है, ये और क्लियर हो जाएगा। अब देखते हैं, ठीक है। इसमें पहले तो मैं आपको बता दूं कि सेवेंटी, सिक्सटी, सेवेंटी परसेंट लोगों का इसमें पहली बार में गलत आया होगा, ठीक है, गलत आ रहा था, मैंने देख रहा था, ठीक है। तो उसमें पहले क्या है कि उसमें ब्रूट फोर्स हमने मतलब एक सिंपल सा लॉजिक लगा दिया था, ठीक है। उसमें क्या है कि जैसे बैग बी वन है और बैग बी टू है, एक बैग बी थ्री है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे कि ये वाला बैग हमें पता है ना, इस दोनों बैग का जो एक एलिमेंट इससे डिफरेंस होगा, इससे, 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 इससे। तो हमने सोचा यार कि एक काम करते हैं कि इसको एक मिनिमम अलॉट कर देते हैं, इसको मैक्सिमम बैग जो मैक्सिमम जो वेट है उसको अलॉट कर देते हैं, और सारे बैग जितने बचे मिनिमम मैक्सिमम के अलावा जितने वेट है इसको इसमें अलॉट कर देते हैं। तो मिनिमम और मैक्सिमम का डिफरेंस तो एक अच्छा खासा आएगा ही आएगा, मान लेते हैं कोई एक्स होगा। अब फिर हम देख लेंगे कि हर बैग जो इसके मिनिमम और मैक्सिमम के बाद जो भी अलॉट हुआ है, वो अलॉट जो भी हुआ है उससे हर एक बैग के लिए हम चेक कर लेंगे, ठीक है, हर एक बैग्स के लिए हम चेक कर लेंगे जो भी उनका मिनिमम होगा। मान लेते हैं कि यहाँ ये बी, यहाँ पे मान लेते हैं बी टू, बी टू ब्रिक्स था, यहाँ पे मान लेते हैं बी थ्री ब्रिक्स था, ऐसे ऐसे, तो हम सब हर एक ब्रिक्स से हम निकाल लेंगे। ये वाला एक्स तो फिक्स रहेगा, मिनिमम माइनस मैक्सिमम, बट ये वेरिएबल है तो इनमें जो भी आएगा हमारा उसका हम मिनिमम वैल्यू ले लेंगे और उस मिनिमम वैल्यू मान लेते हैं y है, तो x प्लस वाई हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, हमने सोचा कि यार यही मैक्सिमम पॉसिबल है, ठीक है, कि एक बैग को मिनिमम दे दे, एक को बैग को मिनिमम दे दे और बाकी अदर बैग्स को दे। लगने में लग भी रहा था कि लॉजिक सही है, ठीक है, बट लॉजिक और हाँ, और पहला जो टेस्ट केस दिया गया है इस हिसाब से अगर हम करेंगे तो पहला टेस्ट केस पास भी हो जाएगा, ठीक है, बट यहाँ प्रॉब्लम आ जाएगी, ठीक है, वो हिडन टेस्ट केस है, वहाँ पे प्रॉब्लम आएगी। अब उस टेस्ट को इसको हम समझते हैं, ठीक है, तो बस अब इसको हम टेस्ट केस को समझेंगे कि ऐसा क्यों कि एक मिनिमम एक मैक्सिमम देने से कभी-कभी आंसर पॉसिबल नहीं होगा। सपोज आप हम एरे को, ठीक है, जो भी हमारा वेट दिया गया है ना, वो जो भी वेट दिए गए हैं एन एन वेट्स जो है उसको समझ हम पहले क्या करेंगे, सॉर्ट कर दे रहे हैं, ठीक है। सॉर्ट करने के बाद हम उसको नंबर लाइन पे, नंबर लाइन मतलब समझ रहे हैं ना बेसिक, उसको नंबर लाइन की तरह हम ट्रीट करेंगे कि नंबर लाइन पे अगर ये है फाइव तो इसका मतलब फाइव वेट यहाँ पर अगर है तो इसका मतलब फाइव वेट प्रेजेंट है, यहाँ पे एट है तो एट वेट प्रेजेंट है, तो मतलब हम अपने वेट को जो है सॉर्ट करने के बाद नंबर लाइन की तरह ट्रीट करेंगे, ठीक है, इस प्रॉब्लम में अभी। तो सपोज मान लीजिए ये हमारा कुछ इतना बड़ा एरे है, यहाँ पे कुछ दिया गया है वेट मिनिमम वाला, ठीक है, ये एम एन हम मान लेते हैं, और यहाँ पे जो वेट है उसको हम एम एक्स मान लेते हैं, ठीक है, ये एम एन ये एम एक्स, और यहाँ पे कुछ वेट्स हैं, यहाँ पे कुछ वेट्स है, यहाँ पे कुछ वेट्स है, यहाँ पे कुछ वेट्स, यहाँ पे कुछ वेट्स है, ठीक है। तो एक सेकंड, ठीक है, हिडन टेस्ट केस के हम बारे में डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है, एक यहाँ टेस्ट केस है, ठीक, यहाँ पे, और इसको हम हटा के आ, हम इस, अभी तक टेस्ट केस हमें पता नहीं है, ठीक है, बस हम आपको बता रहे हैं, ठीक है, डायग्राम से कैसा एक डायग्राम ऐसा बन सकता है, ठीक है, ये बन गया, ठीक है। अब आप इसमें ध्यान से देखिएगा, क्या आ, एक सेकंड चेंज कर लेते हैं, हाँ, तो अब एक बात बताना, ये मिनिमम और मैक्सिमम इन दोनों का एक अच्छा खासा डिफरेंस आएगा, मान लेते हैं वो डिफरेंस है एक्स, ठीक है, वो डिफरेंस है एक्स। फिर उसके बाद अब एक चीज, यही चीज करना है कि या तो वो डिफरेंस, अब जो दूसरा डिफरेंस होगा और यहाँ से लेके यहाँ तक के एरे को हम एक बैग में रख देंगे, ठीक है। अब हम देखेंगे कि यार मिनिमम से कौन सा ऐसा बैग है जिससे मिनिमम आंसर मिलेगा, ठीक है, मिनिमम वैल्यू आएगा। तो मान ले बैग बी टू में हम ये रख दिए मिनिमम वाला आंसर, ठीक है, और बैग बी वन में हमने एम एक्स रख दिया, तो M X minus M N X जो है वो एक आंसर तो एक्स एक पार्ट हो गया, ठीक है। लेकिन दूसरा पार्ट क्या होगा कि यहाँ से जो भी इस बैग से, इस वाले बैग से जो बी थ्री बैग है और बी टू बैग में मान लेते हैं ये बी टू में रख दिया गया है, ये बी वन में रख दिया गया, तो बी टू में से और ये वाला जो भी अपना है, ठीक है, ये जो बी थ्री बैग में रखा गया है, तो इनमें से जो भी मिनिमम आंसर होगा वो भी इसमें ऐड होने वाला है। तो मान मिनिमम कौन सा होगा, यही होगा जो सबसे पहला वाला एलिमेंट होगा इससे, ठीक है। तो ये मान लेते हैं इन दोनों का डिफरेंस है y, तो यहाँ पे y, ठीक है। अब आप देखिएगा x बहुत अच्छा खासा बड़ा है, ठीक है, जितना मैक्सिमम पॉसिबल हो सकता है हमने x को बना दिया, और y हमने यहाँ पे सबसे छोटा y बना दिया, ठीक है, मतलब इतना सा छोटा, ठीक है। तो अब आप ये सोचिए कि अगर हम एक काम किए होते, क्या काम की, क्या काम करेंगे, एक, अब यही डिस्ट्रीब्यूशन करना है ना, तो हम एक चीज करेंगे कि इन दोनों बैग को, इन दोनों एलिमेंट को हम B1 में रख दे रहे हैं, इस बैग को हम B2 में रख दे रहे हैं, और इस बैग, इन दोनों एलिमेंट को मान लेते हैं पांच एलिमेंट थे, पांच ब्रिक्स थे, तो इनको हम B3 में रख दे रहे हैं। अब बताना है कि B1 और B2, ठीक है, एक सेकंड, एक सेकंड, ठीक है, तो हमें पता था कि y बहुत छोटा है, फिर यहाँ पे B1 और B2, तो इसमें थोड़ा सा लॉजिकल थोड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा, आप इसको चेंज कर लेते हैं, बैग नंबर यहाँ पे मान लेते हैं इसको, ये B1 था, ये B3 था मान लेते हैं, ठीक है, और ये B2 है, ठीक। तो अब इसी से अच्छे से समझ में आ जाएगा। अगर हम B2 को अब हम देखेंगे, B2 का B1 से डिफरेंस निकालेंगे तो ये एक नया x है मान लीजिए, ठीक है, यहाँ सबसे दूरी है ना, क्योंकि ये एक प्रकार से मिनिमम का काम करेगा, ये मैक्सिमम का, और वो उस मिनिमम का काम क्या करेगा, इस बैग से हम कौन सा लेंगे, ये वाला एलिमेंट लेंगे, ठीक है। फिर से देख लेते हैं कौन सा लेंगे, ये वाला जो इससे पास है, और इधर से कौन सा लेंगे हम, जो ये मान लेते हैं ये लिए, ठीक है। तो ये, तो इन दोनों की जो भी डिफरेंस है, इन दोनों का जो डिफरेंस है वो मान लेते हैं एक्स डैश है, ठीक। और अब B2 और B3 का डिफरेंस ये वाला हो जाएगा, क्या हो जाएगा, वाई डैश। अब आप खुद बताइए, जब आपने x लिया था, ठीक है, वो x x1 से बड़ा है, ठीक है, x जो है बड़ा है x1 से, नो डाउट, ठीक है, क्योंकि x हमने मिनिमम मैक्सिमम पॉसिबल ले लिया था उस समय। अब इस समय लेकिन x1 छोटा है, ठीक, बट एक आप, आप उस समय देखे थे कि y हमारा ये था और इस समय जो हमारा y डैश है ये है, तो क्या y डैश में एक अच्छा खासा डिफरेंस है? Y डैश जो है ये y1 मान लीजिए ऐसा कोई केस हो सकता है कि जो बहुत ही छोटा हो और y1 बहुत ही बड़ा हो, y बहुत ही छोटा हो और y1 बहुत ही बड़ा हो और x1 जो है उतना कंपेयर में छोटा ना हो जितना x हो, मतलब x से छोटा तो होगा बट इतना छोटा नहीं होगा जितना यहाँ पे y है। तो y1 क्या हो जाएगा, बहुत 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 बड़ा भी हो सकता है y से, ठीक है। तो अब उस केस में x जब बड़ा है x1 से और y1 बहुत ज्यादा बड़ा है y से, तो उस केस में x प्लस वाई आंसर लेना बेटर होगा या x1 plus y1 answer लेना बेटर होगा?
तो डेफिनेटली x1 और y1 लेना बेटर होगा, ना कि xy। तो इसलिए वहां टेस्ट केस में गलत हो जाएगा और इसलिए क्या होगा कि एक दूसरा अप्रोच हम यहां डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। ये अप्रोच सही होगा x1 plus y one, ठीक है। बस लॉजिक थोड़ा सा इसका अच्छा है, बस उसके बाद तो खेल खत्म, ठीक है। बस हम अब लॉजिक आखिरी पॉइंट पे हम पहुंच चुके हैं, ठीक है, कि x1 plus y one हमको आंसर लेना पड़ेगा। अब x1 plus y one निकलेगा कैसे, ठीक है, अब उसके ऊपर बात करते हैं। वो पता चल चुका है कि वो सब गलत था, इसका मतलब हमारा अप्रोच दूसरा है, ठीक है। अब यहां से हम एक नए डायग्राम में समझा रहे हैं आपको। ये हमारा एलिमेंट है, ठीक है। अब यहाँ पे एक एलिमेंट था, यहाँ एक एलिमेंट था, और यहाँ पे मान लेते हैं एक था, यहाँ पे एक है, यहाँ पे एक है, ठीक है। तो बस अब पेन चेंज करने का टाइम है, ठीक। हाँ, तो अब हमको पता है कि यार अब देखो हम क्या करेंगे ना, जब भी एक बॉक्स में हम ये डालेंगे, फिर कुछ बॉक्स में हम यहाँ डालेंगे, और हमको एक पता है, देखो हमें एक चीज मालूम है कि यार इसको अगर हम इन दोनों को बॉक्स को लेंगे ना, तो इसमें इसमें तो हम जाएंगे ही जाएंगे, ठीक है। मतलब इसको हम इससे, इससे इधर क्या कर रहे थे, इधर हम इधर से इस वाले बी वन से और यहाँ पे जो बी टू था इसको हम मैक्सिमाइज कर रहे थे ना। तो एक काम करते हैं यार, बी टू को जब हम यहाँ पे यहाँ ले ही रहे हैं तो एक काम करते हैं कि बी टू को सबसे ज्यादा दूर पर रखें, और यहाँ जब हम यहाँ पे मिनिमम ले ही रहे हैं इन दोनों का, तो ताकि यहाँ भी ये मिनिमम, यहाँ डिफरेंस ये बन सके, ठीक है। और एक चीज ये ऑब्जर्वेशन करना पड़ेगा हमें खुद से कि जब हम इन दोनों को यहाँ डिफरेंस ले रहे हैं और फिर इन दोनों को अगर हम यहाँ पे कुछ एलिमेंट्स होंगे, यहाँ पे कुछ एलिमेंट्स होंगे, तो वो हमेशा ये कोशिश करेगा कि जो भी एलिमेंट यहाँ बी टू में है उससे जस्ट यहाँ जो पहला एलिमेंट, इस बॉक्स का पहला एलिमेंट और बी टू, वो तुरंत आपस में सब्ट्रैक्शन करें, ठीक है। बैग मतलब बी टू का ये एलिमेंट सबसे पहला वाला, ठीक है, और ये इसका सबसे आखिरी वाला बैग बी थ्री का, वो सोचेगा कि इन दोनों को लिया जाए। तो अब ये चीज पता चल चुका है कि ये दोनों हमेशा एडजेसेंट है, ठीक है, क्योंकि इसका पहला और इसका आखिरी, ठीक है, इसका पहला इसका आखिरी लेगा और यहां से कोशिश करेगा कि मैक्सिमाइज यहां से करे, ठीक है। तो अब इन दोनों को पेयर हमेशा बनेगा और इधर से हम सोचेंगे कि यार एक काम करते हैं कि बी वन में ना, बी वन में हम जितनी दूर पॉसिबल हो, जितना ये दूरी पॉसिबल है उतना दूरी हम पॉसिबल बना पाए। तो हम कहेंगे, क्या कहेंगे यार एक काम करते हैं ना, बी वन में एक ही एलिमेंट लेते हैं, बस लॉजिक यही है, बी वन में एक ही एलिमेंट लेते हैं, ठीक है, बी वन बैग में एक ही एलिमेंट लेते हैं। क्यों? क्योंकि इन दोनों का एडजेसेंट तो होना फिक्स है, बी टू और बी थ्री का। क्यों? वो सोचेगा कि यार बी टू हमको मिनिमाइज वो करेगा ही, पहले ही प्रॉब्लम में डिस्कस कर चुके हो, वो हमेशा मिनिमम ही लेगा। तो ये सबसे किनारे अगर ये बी टू का ये एलिमेंट ले रहा है तो बी थ्री का ऑटोमेटिकली ये सिलेक्ट हो जाएगा। अब हमें बस ये डिपेंड करना है कि बी वन क्या है, तो बी वन में हम सबसे आखिरी वाला एलिमेंट ले तभी बेटर आंसर आएगा। तो इसलिए हम बी वन में सिर्फ यही आंसर, ये वाला ब्लॉक ही, ये वाला पुश करेंगे, ठीक है। बी वन में मतलब हम सिर्फ ये वाला पहला वाला बैग हम जो सबसे वेट जिसका सबसे कम है उसको हम रखेंगे, और फिर इन दोनों को हम क्या करते आएंगे, फिर क्या करेंगे कि बी टू में ये बैग रख दिए मान लेते हैं, ठीक है, पेन चेंज करके बताते हैं, मान लेते हैं बी, बी टू में ये वाला बैग रख दिए और फिर बी थ्री में ये सारा रख देंगे, फिर बी टू में ये दोनों रख देंगे, फिर बी थ्री में ये रख देंगे। अगर जब ये रखे हैं और ये रखे हैं, ठीक है, ये मान लीजिए बी टू में है और ये बी थ्री में है पूरा, इसके बाद पहला एक एलिमेंट छोड़ के, तो इन दोनों सबसे किनारे वाले जो एलिमेंट्स हैं एडजेसेंट उन दोनों को लिया जाएगा और इसका इसका डिफरेंस लिया जाएगा। फिर अगर B three, B, B two का साइज बढ़ गया, मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक हो गया, तो फिर ये वाला और, और यहाँ पे मान लीजिए बी थ्री का साइज ये है, तो ये दोनों एलिमेंट लिए जाएंगे, फिर इसका बी टू का यहाँ से यहाँ डिफरेंस निकलेगा, ठीक है। तो बस इसमें अगर हम इसको समझ लें, ठीक है, एक नया डायग्राम हम कर क्या रहे हैं कि अगर अपना ये यहाँ पे था, हम यहाँ पहले बी टू का साइज ये था और ये बी थ्री का पूरा साइज था, ये बी वन, एक एलिमेंट हमने बी वन में लिया है, ठीक है। तो अब हम इन्हीं दोनों का ही डिफरेंस निकालेंगे क्योंकि मिनिमम यही पॉसिबल है। फिर यहाँ पे हम निकालेंगे सबसे दूर, ठीक है, इसलिए हम सबसे ज़्यादा गैप हो इसलिए हम बी वन में एक ही एलिमेंट रख रहे हैं, ठीक है। तो फिर हम ऐसा हो सकता है कि फिर हम बी टू का साइज, ये बी टू है, ये बी थ्री है और ये बी वन है, ठीक। अब ऐसा भी हो सकता है कि हम बी टू का साइज बढ़ा दें, फिर बी थ्री का साइज घट जाएगा, बट डिफरेंस क्या होगा, तुरंत एडजेसेंट वाले ही एलिमेंट होंगे क्योंकि मिनिमम लेना है हमको। फिर हम उस समय क्या बी थ्री हमारा बी वन में से हम ये होगा, ठीक है, तो यहाँ से ये वाई आएगा, यहाँ से ये एक्स आएगा, हर बार वाई वन एक्स वन, ठीक है। फिर अगर हम मान लेते हैं बी थ्री, बी टू की साइज हम बढ़ाएंगे, फिर बी टू की बी थ्री की साइज बढ़ाएं, बी टू की साइज बढ़ाएंगे, बी थ्री की साइज घट जाएगी, तो फिर से एडजेसेंट ही होगा। एडजेसेंट लेना है और फिर इससे कंपेयर करना है, ठीक है। तो बार बार हम साइज नहीं चेंज करेंगे। तो अब हमें पता चल चुका लॉजिक क्या है, कि लॉजिक यही है कि यहाँ इन दोनों का एडजेसेंट निकालेंगे और इसका यहाँ से सबसे पहले वाले एलिमेंट, फिर इन दोनों का एडजेसेंट निकालेंगे, फिर इसका यहाँ से पहला वाला, फिर इन दोनों का यहाँ से एडजेसेंट निकालेंगे, फिर इसका यहाँ से पहला वाला डिफरेंस, फिर इन दोनों का एडजेसेंट निकालेंगे, फिर यहाँ से पहला, क्योंकि हमें पता है कि एडजेसेंट ही लेना पड़ेगा अगर बी वन और बी टू कितने भी अलग अलग हैं, ठीक है, क्योंकि हमें पता है ये चीज़ कि ऐसा भी देख सकते हैं कि अगर दो चीज़ें हैं, यहाँ पे बी, बी, ये बी थ्री है और ये बी टू है, तो हमें पता है कि यार बी टू का अगर ये एलिमेंट हम लेंगे ही लेंगे तो यहाँ से यार बी थ्री लेना पड़ेगा, ठीक है। अगर बी टू का हम ये एक एलिमेंट है सिर्फ बी टू में, अगर ये है तो बी थ्री का ये पहला एलिमेंट हमें लेना पड़ेगा मिनिमम के लिए, और फिर हम बी वन को सोचेंगे मैक्सिमाइज करना है तो इसलिए पह-, पहला आंसर लेंगे। तो इसी तरह हम पहले या उल्टा भी हो सकता है, बी टू यहाँ आ जाए, बी थ्री यहाँ हो और बी वन में आखिरी वाला एलिमेंट हो, ठीक है, बी टू में इधर से स्टार्ट हो कि बी टू साइज ये है, बी थ्री साइज ये है, बी वन की साइज आखिरी वाला एलिमेंट है, फिर बी टू का साइज बढ़ गया तो ये वाला लेंगे, फिर बी थ्री का साइज ये घट गया तो इन दोनों पेयर को लेंगे और फिर आखिरी एलिमेंट से लेंगे, ठीक है। तो इन ऐसे ही बनेगा ये प्रॉब्लम, ठीक है। हो सकता है कि लॉजिक थोड़ा सा ट्रिकी हो, ठीक है, कि क्यों हम एडजेसेंट ले रहे हैं, ठीक है, क्यों ऐसा, तो आपको हमने समझाने के पूरा ट्राई किया। अगर आपको डाउट है तो आप कमेंट में करिएगा, ठीक है।
तो यहाँ देखिए ये इनपुट है, यहाँ तक शॉर्ट कर दिए हैं, कुछ भी नहीं है यहाँ तक। फिर इंट आंसर अपना जीरो वो कर दिए हैं। फिर यहाँ पे हमने क्या कर दिया कि दो दो एलिमेंट का पेयर लेते हुए और आखिरी एलिमेंट से हम एक आखिरी पेयर का हो जाएगा, पहला और आखिरी, और एक हो जाएगा पेयरिंग का, ठीक है। तो पहला और ये ये पेयरिंग हो गया इन दोनों का एडसेंट, और ये पहला और आखिरी हो गया, ठीक है। इसी तरह हम आखिरी एलिमेंट से भी चलते हुए आएंगे, ठीक है, तो पेयरिंग करते हुए रहेंगे, और यहाँ पे जो ये वाला एलिमेंट है इसको हम आखिरी से पहले वाले एलिमेंट से कम माइनस कर लेंगे और आंसर को अपने मैक्सिमाइज करते जाएंगे और बाद में प्रिंट कर देंगे, ठीक है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया है। अगर आपको पसंद आया तो आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, ये चैनल क्योंकि नया है, और आप इसको शेयर करिए, और क्योंकि हम आगे भी कॉन्टेस्ट के ऐसे वीडियोस बनाते रहेंगे, आगे भी डीएसए के ऊपर क्वेश्चंस लाते रहेंगे, ठीक है। फिर thank you for this video, thank you, thank you.